नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय चौहान और आप मेरे साथ देख रहे हैं SPN9NEWS. SPN9NEWS में इस वक्त की बड़ी खबर की शुरुआत हम करेंगे उत्तर प्रदेश से और उत्तर प्रदेश में deputy chief minister keshav prasad maurya से। जी हाँ, केशव प्रसाद मौर्य को विधानसभा चुनाव में सिराथू से हार का सामना करना पड़ा, लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी ने उन पर भरोसा दिखाया। लेकिन क्या पार्टी ने उन पर पूरी तरह से भरोसा दिखाया है, ये सवाल खड़ा हो रहा है विभागों के बंटवारे के बाद। लगातार ये बात मानी जा रही थी कि केशव प्रसाद मौर्य को deputy cm का पद नहीं दिया जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी उन्हें deputy cm का पद दिया गया, जबकि दिनेश शर्मा को deputy cm पद से हटा दिया गया और उनकी जगह किसी और को deputy cm बनाया गया। हम जानते हैं ब्रजेश पाठक को उनकी जगह deputy cm बनाया गया। लेकिन अब देखा गया कि जब विभागों का बंटवारा हुआ तो केशव प्रसाद मौर्य से पीडब्ल्यूडी विभाग ले लिया गया। जी हाँ, पीडब्ल्यूडी विभाग ले लिया गया, लेकिन छह अन्य विभाग उनको दिए गए। हालांकि उन छह अन्य विभागों में ग्रामीण विकास, इंजीनियरिंग जैसे तमाम कई विभाग थे, लेकिन पीडब्ल्यूडी विभाग लिए जाने के बाद कई तरह के सवाल खड़े होने लगे कि दूसरी बार कैबिनेट का विस्तार होने के बाद केशव प्रसाद मौर्य का कद पार्टी में बढ़ा है या घटा है। ये सवाल इसलिए भी खड़े होते हैं बल्कि उन्होंने एक चुनाव में हार का सामना किया है, लेकिन उन्हें फिर भी deputy cm बना दिया गया। पीडब्ल्यूडी विभाग ले लिया गया, लेकिन और छह विभाग उनको दे दिए गए। हालांकि सीएम योगी ने अपने पास कई विभागों को रखा है, लेकिन केशव प्रसाद मौर्य की चर्चा इन दिनों बेहद खास हो जाती है। लगातार ये माना जा रहा था कि केशव प्रसाद मौर्य को पार्टी में हो सकता है कि अलग से कोई पद दिया जाए या फिर पार्टी में उनका, उनके कद को घटा दिया जाए, लेकिन उन्हें सरकार में भी जगह दी गई। सरकार में जगह दी गई, छह नए विभाग दिए गए, लेकिन पीडब्ल्यूडी विभाग जो सबसे अहम माना जाता है और जो उन्हें 2017 में जिसकी जिम्मेदारी दी गई थी, ये विभाग उनसे इस बार ले लिया गया है। ये विभाग लेने का कारण अभी तक पार्टी ने साफ नहीं किया है, लेकिन कहीं ना कहीं यही माना जा रहा है कि चुनावों में उनकी हार ही सबसे बड़ी वजह है और चुनावों में उनकी हार लगातार पार्टी पर भी कई सवाल खड़े कर रही थी। लगातार पार्टी पर और संगठन पर ये सवाल खड़े हो रहे थे कि एक हारे हुए प्रत्याशी को deputy cm पार्टी ने क्यों बनाया, जबकि हमने देखा है कि पुष्कर सिंह धामी भी उत्तर उत्तराखंड में अपनी सीट हारे थे और उन्हें भी दोबारा मुख्यमंत्री बना दिया गया। तो क्या पार्टी अब हारे हुए प्रत्याशियों पर भी दांव लगाने लगी है, या फिर पार्टी ये चाहती है कि हारे हुए लोगों को ज्यादा से ज्यादा मौके दिए जा सके? हम जानते हैं कि केशव प्रसाद मौर्य बीजेपी में अच्छा खासा कद रखते हैं। बीजेपी में उन्होंने लगातार पार्टी के लिए बहुत लंबे वक्त तक काम किया है। संगठन को जमीन से आसमान तक खड़ा करने का काम उत्तर प्रदेश में केशव प्रसाद मौर्य ने किया है, लेकिन सिराथू में हुई उनकी हार के बाद उन पर और पार्टी पर सवाल खड़े होने लगे। लगातार ये माना जा रहा है कि अभी भी पार्टी केशव प्रसाद मौर्य के प्रदर्शन से नाराज है। केशव प्रसाद मौर्य कहीं ना कहीं जिस तरह से पिछड़े समाज से बहुत बड़े नेता निकल कर आते हैं, तो उन्हें deputy cm का पद इसीलिए दिया गया है ताकि के होने वाले लोकसभा चुनावों में पार्टी को ज्यादा नुकसान ना झेलना पड़े। स्वा-, केशव स्वामी प्रसाद मौर्य के जाने के बाद जो पार्टी को पिछड़े वोट का जो नुकसान हुआ वो केशव प्रसाद मौर्य के जाने से ना हो। लगातार यही बातें निकलकर सामने आ रही हैं। लेकिन अब देखना यह होगा कि केशव प्रसाद मौर्य इस पर क्या प्रतिक्रिया देते हैं। जब उनसे सवाल पूछे जाएंगे तो क्या अभी भी वो पार्टी के पक्ष में और जिस तरह से पार्टी के लिए काम करने का काम करेंगे, और अब जब उनको ल-, इस पीडब्ल्यूडी विभाग उनसे ले लिया गया है तो क्या अब वो उतने ही संतुष्ट नजर आएंगे जितने चुनावों में हार के बाद नजर आ रहे थे। आप ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।